आप की राशी, कौन सा समय है आप के लिए शुब्र? क्या है आज ग्रहों का रहस्य? कैसा रहेगा ये दिन आपका? जानने के लिए देखिए हमारा कारिकरम से पाँ चीज़े कभी मत ख़रिदना आप अप कंगाल बन जाएंगे दन की हानी हो जाएगे और आप चोट और पटक में पड़ जाएंगे और आपकी जो सम्मान में किसी還是 किसी बादएं आजाएंगे और समस्य आजाएंगे पात चीज को बोलकर भी आपको सनी बार के दिन में गर में लेकर नहीं आना है और खरिद भी नहीं करना है बरना आपको बारी नुक्सान उठाना पड़ सकता है सनी देव कोदरीद हो जाएंगे सनी देव इसके प्रवाब क्रोप में आप आजाएंगे और आपकी जीवन में गर परिवार में तनाप और पती पत्नी बीच में तनाप प्रेम जीवन में तनाप बिजनसों में तनाप की इस्तिति उत्पन हो जाए कि मेरे पैरे मित्रों आपको भूल कर भी पांथ चीजे सनी ठीकारि में बात करेंगे मेरे पैरे मित्रों आपने वीडियो काँसे देख रहे हैं करें गर शेयर करें अगर आपके मनमे कोई जिग्या सा है तो जोरूर कंद कर करके अमें बताज़िए अगर आउम आपनी जन्म पत्रे का देखाने चाहते तो comment करें जन्म देट जन्म मीति जन्म समय जो है आप comment बक्स में comment करें हम जरूर आपके live के अनुसर आपको बताएंगे ही मेरे प्यारे मित्रो आये शुरू करते हैं ये 5 चीजे क्या है और सनी बार को दिन क्यों नहीं खरिदना चाहिए सनी बार के दिन क्यों ये काम नहीं कर करें लाइक जरूर करें मेरे प्यारे मित्रों आईए लिदू के देवता जो हमारी इंडिया नेपाल में जो बात बासियों के लिए जो लो M जाते हैं राव के तुकर नामचे लोग डर जाते हैं शनीदेब की कारण और नराज हो झाएं तो किeg package यूच Divine बालविक कारण कई सालों तक बुरा असर पड़ जाता है बोहौती असुप्रवाप पड़ जाते हैं मेरे पेटयों हो सनी बाहर के दीन अगर हम यहाँ पे देखें सनी देव की आर्दना करने चाहिए सनी देव की पुजा करना चाहिए सच बोलने चाहिए बेुकर में बोलना चाहिए तो आपको बुरी असर से आप बच पाएंगे मेरे पैरे मित्रों आपको सनी देप को परसंद करना है और सनी देप से आपको सुब खलकी प्राप्ति करनी है तो आज हम बात करेंगे आपको ओल चड़ाते हुए आपको पिपल के पेड़ में या तील के दिपक जलाने से सनी देप परसंद होते हैं आप कई सालों से करते आ रहे हैं तो ये गरीब को दान करना गरीबियों को भोजन कराना और यहाँ पे अच्छा माना जाता है किसी काली चीज को नेली चीज को बस्त को लोहा दान करना काली दाल दान करना काला कपड़ा दान करना गरीबियों को भोजन कराना बहुत ही सुवा माना जाता है तो यहाँ पे आज यह उपाय तो यह चुट्टे अलग हैं लेकिन आमने सनी बार के दिन में घर में बोल कर भी लेकर नहीं आना चाहिए ये जे चीज है, इसके बारे में बात करेंगे, सनी देव की आपको पुणरूरूप से इसके कीरफ़ा दिश्टी बनी रहें इसलिए आप सत्कर्ण करें, सत्मार्ग में चलें और सनी देव की पुजा करें, हनुमान जी का आरदाना करें, हनुमान से आप पुजा पाठ करें, ऐसे करने से आपको कभी भी सनी देव की आपको इसके प्रकौप में नहीं परेंगे, अब आए हम बात करेंगे, मेरे पैरे म इसके बारे में हम बात करेंगे मेरी पहले मीत्रों एक नंबर में है तेल खाने वाला तेल हो या लगाने वाला तेल हो या किसी भी तेल को आपने खरीद नहीं करना है यह सनी देव संग के साथ सीधा असर पढ़ने वाला है साथरों में माना गया है कि किसी भी व्यक्ति को सनी बार के दिन तेल को बिल्कुल भी नहीं खरीदना है ना तो गर में लेकर आना है चाहे वा सर्षो का तेल हो या मस्टर्ड ओईल हो या ओलिब ओईल हो या कोई भी चीज हो ये चिगनी पदार्था कभी भी आपको लेकर नह आना है सनी बार के दिन तेल बिल्कुल नहीं खरेदना है अगर आप तेल खरीद कर घर में खाते हैं तो रोग और बिमार की संकट में पढ़ जाएंगे आपको तेल सनी बार का दिन खरीदा हुआ तेल खाने से जीवन में स्वास्ते में असर करदा है क्योंकि आम दवाई खान स oni बार के दिन में आप टील करना बहुत ही सूभर माना ज़ाता है आप दान कर सकते हैं लेकिन खरीद के अर कर में ना लयां आपको बहुत ही निगेटीब उर्जा और नगरात्मा उर्जा में पढ़ जाएंगे तो बेहुत लाव है कि आप तेल को दान करें, और अगर आप चाहते हैं, तो किसी भी कोटवरी में तेल राखे, आपका फेश देखे, किसी सादुस अन्त अन्त को दान कर दें, या मंदरी में चड़ा दें, ऐसा करने से, सनी बार को तेल दान करने से, आपके हर समस्या अंत हो जाएकी और सनी देब की किरिवा पनी रहेकी मेरे प्यारे मित्रों और अगिली दूसरी नंबर में है लुहा आपको फलाम जो लुहा है आप समझती हैं जो 37 में इसका असर सीधा सनी देब के साथ माना गया है आपको कभी भी ये लुहा सनी का दातू माना जाता है अगर सनी बायर के दिन में अगर आप लुहा से बनी कोई चीजे बरतानी हो गए लुहा हो गया रड हो गई और किसी भी सरीया हो गया आईरन हो गई लोहा से बनी हुई चीज विल्कुल खरीद नहीं करना है अगर आप घर में लेकर आते हैं तो बहुत सारी संकटें और दन्हानी के निशानी हैं गरीवी की संकेत है अगर आपके घर में कोई खरीद कर लेकर आता है तो सनी बाहर के दिन में लोहा खरीदना बहुत ही असुब माना गया है कभी भी भूल कर लोहा के बने हुई चीज लोहा से बने हुई चीज लोहा खरीद कर नहीं लेकर ना अगर आप लेकर आते हैं तो आपके घर में पक्का अगर आपका मन होता है कि आप लोहा खरीदने तो आपके जीवन में कुछ दन की आनी होने वाली है, संकट आने वाली है, आप राजा से कलंक बन जाएंगे, तो अरब पती से करोड पती से रोड पती बन जाएंगे, तो करके आप बिलकुल लोहा से बना हुआ, समान बिलकुल नहीं खरीदना है, नह और आप संनिभार के दिन में लोा डान करते हैं तो बहुत इस सुबह माना चांथा सुनिक परवाब का कम हो जाए और सनी दे परसन हो जाएंगे खुशी हो जाएंगे आप लोहा दान कर सकते हैं तेल दान कर सकते हैं तो मेरे प्यारे मित्रों ये चीजें कभी भी आप सनी बार को दिन में ये दो चीज नहीं लाएं अब अगले तेसरी चीज है आपको नमक देखिए नमक खाने व बहुत निए धिला पड़ता है, तो हमको सनी बार के दिन का करीदा हुआ हुआ नमक खाने से हमारे सरीर में कई गरंत्यां, कई रोग, कई सक्रमन बाईरस हुपनन हो जाता है, तो तो सनी बायर का खरीदा हुआ नमक कभी भी भूल कर ना खाएं मेरे पैरे मित्रों जहां ज्यादा तर सनी बायर के दिन में छुट्टियां हो जाती हैं तो आम सबिंग करने जाते हैं तो भूल कर भी यह चीजे नमक नहीं खरीदना चाहिए तो यह नमक खरीदने से खाने से क बिल्कुल ना खरीदें, ठीक है, तो नमक खरीदने से आदमी को अगर कर्ज लागी है, तो पहले सी कर्ज में डूबे हैं, तो और भी कर्ज का भार बढ़ जाता है, तो मेरे पहरे मित्रों, आपको कर्ज बिल्कुल बचने की कोशिज करें, नमक का खरीद बिल्कुल नहीं कर आइजिए अगली बात करेंगे काला थील तील सबको पता ही है तील के बारे में बने की जएद ज्यरूरत है काला थील सनि बार को दिन में सब्ysis को दान किया जाता है तो अगर काले थील को आप सीर में बार करके की सब्सकें को धान किया गया है allez 37 tones में अग 3900 लाकों साल आगे कि सब्सक्राइब जो भी है आपके जीबन में संकड की उत्पन हो जाएकि तो बिल्कुल तिल को नहीं ख़रित करना मेरे पएरे मीत्रों मुश्कीले का सामना आपको करना पड़ सकता है आंके पर में संकट आ सकती है काला तिल बिलकुल भूल कर भी आपको नहीं खरीदने हैं मेरे प्यारी मित्रों और अगिली चीज है इंदन अब ग्यास आपको बाइक का तेल अब देखिए अगर आपको यहां पर आज तक किसी नहीं बताया होगा उन्हें आपने बहुत सारे देख लिया होगा बतावियादी भी होगा तो अगर आपको रसे की ग्यास मार्चिस और आपको पैक्ट्रोल डिजल इंदन अगर कोई जती जती जितने भी हैं आपको यह बिल्कुल खरीद नहीं करना है क्योंकि यह जीवन में सनी देव से जोड़ी हुई चीज है लेकिन इस दिन आपको खरीद भूल कर भी तेल डलवाते हैं तो एक्सियंट होने की सब्वावना ज्यादा होते हैं सनी प्रकप रहते हैं सनी भूल इतरों अगेली बात है जो काली डाल है काला कप्ड़ा है यह भी बिल्कुल नहीं खरीद करना है क्योंकि यह दिन आपको बिल्कुल यह चीजन हीwah नहीं खरीद करनी है अगर आपने ये चीज खरीदने से बच लिया तो अगर आप इसी को अपनाते हैं इसी चीज से दूर रहते हैं सनी बार के दिन तो आपका जीवन राजय की सम्मान आपको फल परापती होती है बस आप दान कर सकते हैं खरीद मत करना तो आपके जीवन में अच्छा रहेका आपके जीवन में कभी दुख नहीं आएका नमो नारेंड मित्रो रादे रादे वीडियो को सेर करें लाइक करें ये था पांथ छे साथ चीजें जो सवनी बार को दिन में करना नहीं चाहिए तो रादे रादे वीडियो को सेर लाइक कमेंट करते करते आगे बढ़ें जैमाता जी